Welcome to exam Tak. आज है 24 जुलाई और 24 जुलाई 2020 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिस्टिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में मैं आपसे एक सवाल भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखना। इसकी पीडीएफ आप लोग Telegram चैनल से डाउनलोड कर पाएंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? भारत में स्वदेशी रूप से विकसित किस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जिसका सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है, ये है ध्रुवास्त्र, ठीक है ना। ध्रुवास्त्र मिसाइल का प्रक्षेपण किया है उड़ीसा के बालासोर से, इसका सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। एंड ये जो है एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, स्वदेशी रूप से विकसित है। इसको किसने विकसित किया है? तो defence research and development organisation DRDO ने इसको विकसित किया है, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना। डीआरडीओ की बात आई है क्योंकि इसको डीआरडीओ ने विकसित किया, तो डीआरडीओ काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है आपके कोई भी एग्जाम के लिए। आपसे यहां से आपके क्वेश्चन पूछते हैं। तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation. Hindi में क्या है? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। स्थापना हुई थी 1958 में। अध्यक्ष अभी कौन है? जी सतीश रेड्डी अभी इसके चेयरपर्सन है। तो ये सभी बातें आपको डीआरडीओ से संबंधित याद रखना है। इस मिसाइल का याद रखना नाम ध्रुवास्त्र, ओके। तो ये भी आपको याद रखना। सभी क्वेश्चन जो भी फ्रेंड्स मैं आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स वगैरह बता रहा हूं, करंट अफेयर्स का वीडियो आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आप लोग SSC, banking, railway, air force, navy कोई भी एग्जाम की तैयारी करने जाओ, ये करंट अफेयर्स का वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसमें आपको डेली करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिस्टिक्स जीके मिलता है, जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोग चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए एंड डेली सुबह उठते ही ये करंट अफेयर्स का वीडियो जरूर देखिए, इससे आपके नॉलेज में काफी ज्यादा इंप्रूव होगा, ओके। चलिए अब बात कर रहे हैं सेकंड क्वेश्चन की। ग्रेटा थनबर्ग को मानवता के लिए गुलबेनकियन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, तो वो किस देश की है? तो ग्रेटा थनबर्ग ये पर्यावरण एक्टिविस्ट है, आपको पता होगा, सब लोग जानते होंगे। टाइम मैगजीन में आई थी ग्रेटा थनबर्ग, 17 वर्षीय स्वीडन की ये हैं, जो, जो कि पर्यावरण को बचाने के लिए, क्लाइमेट चेंज को बचाने के लिए काफी ज्यादा प्रयास कर रही है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना। गुलबेनकियन पुरस्कार के तहत इनको 1 मिलियन यूरो पुरस्कार राशि दी जाएगी ग्रेटा थनबर्ग को। कितनी? 1 मिलियन यूरो, ओके। अब बात है स्वीडन की है ग्रेटा थनबर्ग, तो स्वीडन की राजधानी क्या है? स्टॉकहोम यहाँ की राजधानी है, ये बात आपको याद रखनी है। एंड जो नोबेल पुरस्कार होते हैं वो नोबेल पुरस्कार स्टॉकहोम में ही दिए जाते हैं। मुद्रा क्या है स्वीडन की? तो स्वीडिश क्रोन यहाँ की मुद्रा क्या है? Swedish krona. प्रधानमंत्री कौन है अभी? स्टीफन लखवेन यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? स्टीफन लखवेन, ओके। तो ये आपको याद रखना। स्वीडन किस महाद्वीप में है? तो ये भी यूरोप महाद्वीप में स्थित देश है, ओके। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, सभी बातें आपको याद रखनी है।
चलिए अब बात कर रहे हैं नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन की। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो अध्यक्ष एंड एमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी सुमित देव को नियुक्त किया गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। सुमित देव को नियुक्त किया है राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का एमडी एंड सीईओ। ओके, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? एनएमडीसी का, तो हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर है। स्थापना हुई थी 1958 में। डीआरडीओ की स्थापना भी 1958 में हुई थी, वो भी आपको याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। हाल ही में दुर्लभ पीला कछुआ कहां पर देखा गया? तो दुर्लभ प्रजाति का पीला कछुआ इस फोटो में आप लोग देख सकते हैं, यही है वो दुर्लभ पीला कछुआ जिसको अभी उड़ीसा राज्य में देखा गया, ठीक है ना। उड़ीसा में एक किसान ने इसको देखा है। तो अभी साइंटिस्ट बता रहे हैं कि इसको हो सकता है कि कुछ आनुवांशिक विकृति के कारण ये ऐसा हो गया हो। इस प्रजाति के कछुए जो हैं फ्रेंड्स यही हमारे एरिया में ही मिलते हैं, यानी कि भारत, बांग्लादेश, नेपाल, इन देशों में ही मिलते हैं, श्रीलंका वगैरह में। तो ये आपको याद रखना, पीला कछुआ है, दुर्लभ कछुआ है, ऐसे कछुए बहुत कम दिखते हैं, ठीक है ना। आपने भी शायद कभी नहीं देखा होगा। तो अब बात उड़ीसा की आई है, तो उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर यहाँ की राजधानी है, ठीक है ना। मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक यहाँ के प्रेजेंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं। राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल राज्यपाल हैं। एंड उड़ीसा के बारे में आपको याद रखना, Bhitarkanika national park and Simlipal national park, ये दो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो कि उड़ीसा राज्य से संबंधित है, आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चिल्का झील भी कहां पर है? उड़ीसा में ही है, ठीक है ना, तो वो भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात कर रहे हैं पांचवें क्वेश्चन की। हाल ही में काकरापार परमाणु संयंत्र ने अपने तीसरे रिएक्टर से बिजली उत्पादन को शुरू कर दिया, यह कहां पर है? तो काकरापार परमाणु संयंत्र जो है एकदम मेड इन इंडिया तरीके से तीसरा रिएक्टर काम करना शुरू किया है, जिसके तहत स्वदेशी एकदम पूरा का पूरा हमारे मेड इन इंडिया का ये रूप है एंड बिजली उत्पादन शुरू कर देगा। 700 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है, वो भी आपको याद रखना, 700 मेगावाट। ये कहां पर है? तो गुजरात राज्य में है, गुजरात में सूरत के पास में है काकरापार परमाणु संयंत्र। ओके, दो रिएक्टर पहले से ही काम कर रहे थे, तीसरा रिएक्टर है जिसकी क्षमता है 700 मेगावाट बिजली उत्पादित करने की, तो ये काफी अच्छी बात है काकरापार परमाणु संयंत्र के बारे में। ओके, अब ये गुजरात में है तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर यहाँ की राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? विजय रूपाणी मुख्यमंत्री है। राज्यपाल कौन है गुजरात के? आचार्य देवव्रत जो है गुजरात के प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल है, ये भी आपको याद रखना है। गुजरात में प्रमुख नेशनल पार्क कौन से? गिर नेशनल पार्क, एशियाई शेरों के लिए फेमस है गिर नेशनल पार्क। गिर के जंगलों में ये है गिर नेशनल पार्क, वहां पर एशिया के जंगल पाए, एशिया के शेर पाए जाते हैं, एशियन लॉयन। ओके, ये भी आपको याद रखना। इसके अलावा कच्छ मरीन नेशनल पार्क भी है, इंडिया का पहला मरीन नेशनल पार्क पूछ लिया जाए तो यही है Kutch marine national park. Okay, तो ये आपको याद रखना है। सभी पॉइंट्स जो भी मैं आपको बताता हूँ मोस्ट इंपोर्टेंट। इसके अलावा किस भारतीय राज्य की तटीय रेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की जो तटीय रेखा है ना फ्रेंड्स, ये सबसे लंबी है समुद्री रेखा। ओके, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की, किस राज्य में निवेश को बढ़ावा देने के लिए वन स्टॉप शॉप योजना को लॉन्च किया? तो इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान राज्य ने अभी लॉन्च किया है वन स्टॉप शॉप को, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। राजस्थान ने इसको लॉन्च किया है वन स्टॉप शॉप को, जिसके तहत सिंगल विंडो सिस्टम के तहत जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा उनके लिए जो भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंटेशन वगैरह जो है उस प्रोसेस को इजी बनाना इस योजना के तहत आएगा वन स्टॉप शॉप के तहत, ठीक है ना। इसका टारगेट क्या है? इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना। ओके, इससे पहले कई सारे राज्य ऐसी योजनाएं लाते हैं। अभी वन स्टॉप शॉप योजना आपको याद रखना किस राज्य में लाई है, तो राजस्थान में लाई है। अब बात राजस्थान का है क्योंकि अभी राजस्थान पॉलिटिकल रूप से काफी ज्यादा चर्चा में था। पायलट ने अभी अशोक गहलोत का साथ छोड़ दिया, बट अभी क्या होगा फाइनल सुप्रीम कोर्ट में भी केस चल रहा है, ठीक है ना, तो वो भी आपको आने वाले वीडियोस में पता चल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। चलिए बात आई है राजस्थान की, तो राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर यहाँ की राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत मुख्यमंत्री है। एंड राजस्थान का हाईकोर्ट कहाँ पर है वो भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्योंकि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उसका उद्घाटन किया था अभी पिछले साल। तो जोधपुर में इसकी मेन ब्रांच है, जयपुर में इसकी खंडपीठ है, ठीक है ना, तो ये भी आपको याद रखना। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बता दिया। राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल है। एंड यहाँ के प्रमुख नेशनल पार्क कौन से? Ranthambore national park, desert national park and Sariska national park, ठीक है ना, ये तीन प्रमुख नेशनल पार्क हैं। इसके अलावा केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य भी है राजस्थान में, वो भी आपको याद रखना है। बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की, हाल ही में भारतीय वायुसेना के कमांडरों का सम्मेलन कहां पर हुआ? तो इंडियन एयरफोर्स के कमांडरों का सम्मेलन अभी कहां पर हुआ? तो नई दिल्ली में यह आयोजित हुआ है, जिसकी अध्यक्षता किसने की? तो air force chief R K Bhadauria ने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की है। एंड इंडियन एयरफोर्स की बात की जाए तो इंडियन एयरफोर्स की स्थापना कब हुई थी? 1932 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके कितने कमान है? तो सात कमान है पूरे देश में, ठीक है ना, यह भी आपको याद रखना है। इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? तो इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है 8 अक्टूबर को, ठीक है ना, यह भी आपको याद रखना है। एंड इंडियन एयरफोर्स का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, वहीं पर यह सम्मेलन भी हुआ है, भारतीय वायुसेना कमांडरों का सम्मेलन, ठीक है ना। इसके अलावा इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी का हेडक्वार्टर भी दिल्ली में ही है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की। हाल ही में डीआरडीओ ने भारतीय सेना में निगरानी के लिए कौन सा ड्रोन विकसित किया है? तो मैंने आपको पहले भी बता दिया, डीआरडीओ से संबंधित सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक क्वेश्चन मैं वहां पर बताना भूल गया था, एक जनवरी को मनाया जाता है डीआरडीओ डे। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। डीआरडीओ डे कब मनाया जाता है? एक जनवरी को। ओके, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको याद रखना है। अभी डीआरडीओ ने भारतीय सेना में निगरानी के लिए कौन सा ड्रोन विकसित किया है? तो भारत नाम का ड्रोन विकसित किया है। एआई टेक्निक पर यह बेस्ड है, मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर। ओके, ये जो है चाइना की सीमा पर लद्दाख में इसको तैनात किया जाएगा एलएसी पर, okay, line of actual control पर, ओके। तो ये है भारत ड्रोन जिसका निर्माण किया है डीआरडीओ ने। चलिए नेक्स्ट बात कर रहे हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। हाल ही में किस देश ने रिलायंस जियो को क्लीन टेलकोस की लिस्ट में रखा है? तो अभी जो है अमेरिका ने एक रिपोर्ट में जियो जो है रिलायंस जियो कंपनी है उसको क्लीन टेलकोस में रखा है, यानी कि इसमें वो कंपनियों को रखा जाता है जो कि भ्रष्टाचार से बिल्कुल दूर रहती, मतलब भ्रष्टाचार न के बराबर होता है इन कंपनियों में। तो रिलायंस जियो एकदम क्लीन कंपनी है अमेरिका के अकॉर्डिंग उस रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है ना। अब रिलायंस जियो की स्थापना कब हुई थी? 2007 में स्थापना हुई थी। इसके जो मूल रिलायंस है इसकी स्थापना तो 1973 में हो गई थी। इसके प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष कौन है? तो मुकेश अंबानी जो है सीईओ अध्यक्ष को वही है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। अब बात अमेरिका की आई तो अमेरिका की राजधानी क्या है? वॉशिंगटन डीसी यहाँ की राजधानी है। यहाँ पर दो प्रमुख ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स है friends, World Bank and IMF, इन दोनों का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। राष्ट्रपति कौन है अमेरिका के? डोनाल्ड ट्रंप यहाँ के राष्ट्रपति हैं। मुद्रा क्या है? अमेरिकी डॉलर। एंड अमेरिका के बारे में आपको दो पॉइंट अभी करंट में याद रखने हैं। ओपन स्काई ट्रीटी से अमेरिका अलग हो गया। एंड सेकंड पॉइंट ये है कि अमेरिका देश जो है डब्ल्यू एच ओ से ऑफिशियल रूप से अलग हो गया। तो इन दोनों से ही अलग हुआ है, ओपन स्काई संधि से एंड डब्ल्यू एच ओ से, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करें आज के लास्ट क्वेश्चन की। सभी क्वेश्चंस फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट लगते हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता है ना यार, वीडियो को लाइक जरूर करो, शेयर करो सभी स्टडी ग्रुप्स में एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। ओके, भारत ने किस देश के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवाएं शुरू करने के लिए समझौता किया है? मालदीव के साथ ये समझौता किया है भारत ने, जिसके तहत मालदीव की राजधानी माले में आपातकालीन चिकित्सा सेवाएं को यहाँ पर रखा जाएगा, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। मालदीव की बात है तो मालदीव जो है भारत का सामुद्रिक पड़ोसी देश है। राजधानी क्या है? माले यहाँ की राजधानी। क्षेत्रफल बहुत छोटा देश है, द्वीप देश है, दो सौ सत्तानवे किलोमीटर स्क्वायर। मुद्रा क्या है? मालदीव रुपया जो है यहाँ की मुद्रा है। एंड महाद्वीप कौन सा? एशिया महाद्वीप है, हिंद महासागर में स्थित है। ओके, राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोली। इंपॉर्टेंट है, सार्क का मेंबर है मालदीव। ओके, तो ये भी आपको याद रखना। अब मैं आपको कल के क्वेश्चंस का आंसर देता हूं, आज का क्वेश्चन पूछता हूं। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था किस राज्य के राज्यपाल लालजी टंडन का हाल ही में निधन हो गया, तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है, यह आपको याद रखना है। अभी मध्य प्रदेश का एक्स्ट्रा चार्ज किसके पास है? तो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के पास एमपी का एक्स्ट्रा चार्ज है राज्यपाल का। ओके, ये आपको याद रखना है। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, इंपॉर्टेंट है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना की घोषणा की है? तो अभी कल के वीडियो में हमने इसको बारे में फुल डिटेल में डिस्कशन किया था, वीडियो देख लेना वो कल का, फिर इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना किस राज्य में शुरू की गई है और उसके बारे में जितनी आपको डिटेल पता हो, उसके सीएम, उसके उपराज्यपाल, राज्यपाल जो भी है वो आपको डिटेल में लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना है। मिलते एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।